तो अब दिखाते हैं आप लोगों को कितनी स्नो बची है Narkanda में। हेलो जी, कैसे हो? तो गाइज आज है 19 फरवरी 2023। तो गाइज आज के दिन की शुरुआत हुई थी बादलों के साथ, बट अभी देखो 9 9:30 हुए, पूरा साफ हो गया, हल्के हल्के बादल है और धूप देखो मस्त वाली लग रही है। तो गाइज बहुत सारे लोग आना चाहते हैं आजकल हिमाचल, Shimla, Kufri और Narkanda घूमने। तो गाइज उन लोगों के लिए बता दूं कि मैं आने वाले कल या परसों बर्फबारी हो सकती है लाइव। Shimla Kufri का तो मैं कह नहीं सकता, बट Narkanda का मैं कह सकता हूँ। तो 21 तारीख को हो सकती है snowfall, हल्की हैवी भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है, कुछ कह नहीं सकते अभी, वेट करते हैं। मौसम तो ख़राब हो रहा है एक दो दिन से, अभी साफ़ है तो शाम तक ख़राब हो जाता है और ज़्यादा। कुछ इस तरीके से दिखता है Narkanda का कुछ नज़ारा। और ये रहा सामने Narkanda का बाज़ार, इधर से नहीं दिखता, उस साइड को जाएंगे तब दिखेगा पूरा। ये इसका बैकवर्ड एरिया है और यहाँ से जो व्यू दिखता है ना गाइस, क्या ही ज़बरदस्त वाला। और यहाँ से चोटधार की चोटियाँ भी दिखती है, वहाँ पे snowfall हो रखी है। ये देखो का Shimla उस साइड को पड़ता है। और जो गाइस ये हाईवे देख रहे हैं, ये है Shimla रिकांगपियो सांगला हाईवे। Narkanda बाज़ार उधर है और इधर है आपका ये हॉस्पिटल। और यहाँ से नीचे जाओगे, इस रोड से नीचे जाओगे थोड़ा सा 100 मीटर तो पुलिस चौकी है आगे। ये देखो इधर बोर्ड भी लगा है पुलिस चौकी का। तो गाइज ये है स्नोफ्लेक होटल, यहाँ से शुरुआत होती है Narkanda बाज़ार की। तो अब दिखाते हैं आप लोगों को कितनी स्नो बची है Narkanda में। तो गाइज देख सकते हैं Narkanda से दूसरी साइड का है, दूसरी साइड का व्यू कितना तगड़ा है। और ये रहा सामने hatu peak, यहाँ पे आपको स्नो मिल जाएगी Narkanda से ज़्यादा। Narkanda में तो देख सकते हैं थोड़ी बहुत रह गई है। अब दिखाते हैं आगे स्की स्लोप में कितना है। तो गाइस इन पहाड़ों का आप लुत्फ उठा सकते हैं। Kaithala guest house, mount view, Hostler और एक नया होटल बना है वहाँ से। ये कैथला गेस्ट हाउस और सामने और देखो हिल व्यूज़ हर्ष विला से भी दिखता है। और ये सामने नया होटल बना है और यहाँ से देखो नज़ारा यूँ दिखता है आपको सीधा पार। और hatu peak का भी दर्शन हो जाएंगे सुबह सुबह आपको। और ये नज़ारा तो बेरहम है। तो गाइज़ यहाँ पर बहुत सारी बर्फ़ होती थी, जो पिछले ब्लॉग में देखा होगा आप लोगों ने। तो लगभग यहाँ ख़त्म हो गई है बर्फ़ और दिख रहे हैं पूरी बर्फ़ ख़त्म हो गई है। तो गाइस देख सकते हैं नीचे थोड़ी थोड़ी बर्फ़ बची है जंगलों में। तो आगे दिखाते हैं कितना है स्की स्लोप में धोमड़ी में। तो गाइस कल या परसों बर्फ़ नहीं पड़ी ना, यहाँ पर धोमड़ी में आने का आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। थोड़ा बहुत अगर एक्टिविटीज़ करनी है तो फ़ायदा है थोड़ा बहुत, अगर बढ़िया बढ़िया फ़ोटोज़ वगैरह चाहिए तो देख सकते हैं इतनी बर्फ़ है यहाँ पे।
तो गाइस कोई भी आता है अब यहाँ पर, तो अगर कल या परसों बर्फ़ नहीं पड़ी तो आप लोगों को हाटू जाके ही फ़ायदा है, वहाँ पे ज़्यादा बर्फ़ मिलेगी अभी इस टाइम में। ये देख सकते हैं यहाँ पे इतनी बर्फ़ बची है, सुनसान पड़ गया अब तो। और देखो इतनी बर्फ़ बची है और वहाँ पे और ये स्की का कोर्स चल रहा है। और यहाँ देखो ये है जिप लाइन यहाँ की, और वहाँ पे ट्यूब स्लाइड भी होती है। इस पूरे ग्राउंड में जब स्नो होती थी तब आता था मज़ा, बहुत सारे लोग आते थे। आजकल तो कम हो गए लोग आना भी, अब बच्चों के स्कूल भी खुल चुके हैं ना।